जब तक भिक्षा को याचिका को अपनी अध्धात्मिक तथा श्रभावे की स्थिती की अनुभूती ना हो जाए। अन्यवाद प्रभुजी हरे कृष्णा अरे कृष्णा जी प्रभुजी प्रभुजी आगे पढ़ूं क्या थोड़ा सा यहां ते कौर पढ़िए। केवल परमेश्वर ही आत्म निर्भर हैं। पाँच हज़ार वर्ष पुर्वजब भगवान क्रिश्ण इस धराधाम पर प्रकट हुए तो उन्होंने अपने फिपिन कार्या लायों कार्यक लापो द्वारा भगवान की पून अभिव्यक्ति प्रदर्शित की। बच्पन में उन्होंने आगाशूर वाकाशूर तता शक्ता शूर जैसे और एक सक्ति साली असूरों का वर्द किया। किसी बाहरी प्रयास से उन्में इतनी सक्तिन आ जाने का प्रशन ही नहीं उठता। उन्होंने भारू दोलन का कोई अभ्यास के विना गर वो गोवर्धन परवत उठा लिया। उन्होंने किसी समाजिक बंधन तता निल्दा का विचार किये बिना गोपियों के साथ रास्ट चाई यद भी गोपिया उनके पास काम भाव से पहुँची तथा भी गोपियों तथा स्रेकृष्णी के संबंध की पूजा भगवान चैतने तक ने की जो कठोश न्यासी थे त अनुसासन के नियमों के कटर पालक थे इशो उपनिसत से में भी इस बात की पुष्टी करने के लिए कि भगवान सदेव शुद और अदूशित हैं उन्हें सुद्धम तथा अपाप विधम कहकर वर्नन किया गया है वे इस तृष्टी से सुद्ध हैं कि यदि कोई असुद वस्तू भी उनका इसपर्श कर ले तो सुद्ध हो जाती है अब पाप विधम सब्द उनकी संसर्ग की सक्ति को बताने वाला है जैसा कि भगवद गीता जी प्रभुष्टी के लाद हरे कृष्ण तो इसमें एक-एक शब्द का प्रूपा जिने हमें इतात्पर में समझाया है यहां पर क्या गया है अब सुरी की रोशनी कहीं भी पड़ती है चाहे वो गंदे नाले का पानी हो या शुद नाले का पानी हो परन्तु शुरी की रोशनी सब को समान रूप से प्रकाशित करती है और उसको भाप में परिवर्तित करती है परन्तु उसके भाप से ऐसा नहीं होता है कि सुरी उससे दुशित हो जाता है सुरिक अगर गंदे पानी को सुरि सुवात्या है तो इसका मतलब यह नहीं है कि सुर्ध उसके भाप से दुशित हो जाता है सुरिश हमेशा प्रकास्षित रहता है तो भगवान अशुद्ध हो इस तो इसमें भगवान हमेशा शुदी रहता है जो प्रखवान कभी भी अशुद्ध नहीं होते हैं सूरी के समानि इसके बात क्या आता यह अन्तिम छंद है इसको भी कोई पढ़ना चाहते है पड़ लिए सुधा गांधी मताजी हरे कृष्पड़ी कृषप कि हरे कृष्पड़ गांधी मताइँ दॉक्टर राखी माता आप पढ़ लिए पिस लास्ट उच्छन्द जैसा कि भगवर्ट जीपा 9.30 and 31 में कहा गया है भग्त प्रारम में सुधुर अचार अठार उत्तम अचार से रहित प्रतीत हो सकता है लेकिन उसे शुड मानना होगा क्योंकि वह सही मार्ग पर है जो पाप पून प्रतीत होते हो तो भी अहसे कर्ण शुब होते हैं क्योंकि पाप दौरा उनके प्रभावित होने का प्रशंदी में उत्ता चुंकि वे सबी पस्पिक्यों में शुधम अठाच सरवाजिक शुद हैं अतेव उनकी चुन्मा बहुदा सूरिय से की जाती है सूरिय प्रिच्वी के अनेग स्वाव सप्रिष्टियस खानों से आज्रता निपाल लेता है फिर भी वह शुद बना रहता है ये संदे वह अपनी किजानी नाशक शक्ति से धुरगंद वाली वेस्पिना को शुद सकता है यदि सूरिय जो की भातिक वक्तूर इसमा शक्ति मान हो सकता है तो हम सर्व शक्ति मान हगवान की शुद करने की शक्ति की कल्पनों भी नहीं चर सकते अजिए धर्नेवाद तो हम ये दिस्टांट को समझ चुके हैं कि भागवान अशुद्धम अपाप विद्धम है उनको कोई भी अशुदता जो है उनको छूनी पाता है और ये सूरिय का दिस्टांट वक्त जी ने इसको बहुत ही इस दिस्टांट को बहुत अच्छे से समझा दिया कि सूरिय की जो रोश्णी है वो हर को एक गंदे नाले का पानी या पिर दुशित जल को भी वो शुद्ध कर देता है इसको भाप के रुप में इसको सुखा देता है परंतू इससे सूरिय की जो रोश्णी है सूरिय में क कोई आच नहीं आप अशुड़ता नहीं हो भगवान क्या है भगवान अपापविद्धम अशुड़्धम शुद्धम है अपापविद्धम अधरी हरी यह आपका मंत्र आठ संपन होता है शुल प्रभुपाद की तो हमने आठ क्या-क्या पढ़ा हमने कल से लेकर करके आज सबसे पहले हमने महाभागवत की चर्चा की महाभागवत वह होते हैं जो विद्ध्याविने संपने ब्रामनी जवी हस्तनी सुनी चाईवा सपाकिचा पंडिता संदर्शिन तो यह सब कुछ चरित्र है महाभागवतों के ठीके हैं महाभागवत हर जगह भगवान के सभी जीवों को भगवान के अंश के रूप में देखते हैं हर समय भगवान का चिन्तन करते हैं और सततम किर्थन करते हैं चिंतन करते हैं कि तो और गुनातीत हो जाते हैं सहगोनांसंतित त्यत महाँ भूOSTairs परिमार ने करें कि कहा साक्षे रूप में इस तरह से भागवत गुनातीत होते हैं और यह भौतित किनों कूनों को पार कर जाते हैं इसके बाद आज मने क्या अध्यन करा आर्ड मंतर में अध्यन करा कि भगवान शुख्रम अटायम वर्णव सब्रमखदंशपम up quickly भगवान के भगवान का दो यो तो बागवान के शरीर में शिराय नहीं होते हों नहीं होती हड़ीया नहीं होती हड्या रख्त नहीं होता दो नौन उनको एस्ःक क्षड़ वन्हें वह वह श्लन के चमने में शुद्ध हो सकता है ठीक है वो सब को शुद्ध कर देते हैं remove तो वो इनसे अच्छूते रहते हैं अगर हम भगवान को भगवान की शरीर में रख्त को देखते हैं तो यह हमारी भूल है क्यों कि हम इन अपूर्ण इंद्रियों से भगवान को देखते हैं कि भगवान के शरीर से खुन निकल रहा है भगवान को यहां चोट लग गया क्योंकि भगवान तो भक्तों को आनन्द देने के लिए सब सब कारे रचाते हैं कि चाहे वो बिश्मदेव हो चाहे वो यशुदा मया हो तो शारेरिक रूप से जो भी वो करते हैं अगर हम उनको शर महिश्वर के रूप में नहीं जानता है मुझे ऐसा समस्ता कि मैं मनुष्य के रूप में उत्रपन हूँगा तो यह हमने आज का अध्यन किया तो अगले सत्र में बहुत इंपॉर्टेंट विश्य आने वाला है अगला जो चार मंत्र है वो बहुत महत्यकून है किस विश्य जीवन में क्या मुल्य है वो हम अगले दोश्लोकों में पढ़ेंगे उसको शास्त्र क्या कहते हैं जो बहुत विद्या हम लेते हैं उसका क्या महत्व है और वह हम अपने जीवन में उसको किस तरह उसको वहवारिक रूप में कैसे हैं उसको देख सकते हैं तो अगला दोश बहुत महत्तों हरे कृष्ण श्रील प्रभुपात कीजिए नमा चाहिए लिए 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 कोई प्रश्ण है लिए हरे कृष्णा प्रभुजी करणा हुँ प्रभुजी मैं अपनी अटेंडेंस नहीं कर पाई हूँ यह पॉन में इस प्रॉब्लम हो रहा था जी माता अटेंडेंस नहीं कर पाएं जी इसके पुछ नहीं अच्छा प्रभुजी को दुबारा बोल दिजिए लिए लिंक पेज देंगे ठीक पुल लिंक दुबारा आ गई है भंडी जी डॉक्टर राखी माता हरे कृष्व माता जी प्रभुजी अभी आपनी रेशेंस दिया था कि अध्यात्मी जगत के स्रेश्ट परम पुरुष इसे नहीं है जो हंड़र परसंट है बहुतिक जगत के स्रेश्ट पुरुष भ्रमादु जो 69 परसंट है और शीव बताये था आपनी 84 परसंट तो प्रभुजी उनको किस ज चुछ जगत के हो गए थापनीक जगत के परम पुरुष ब्रहप्मा जी आपनी जगत के सरस्रेश्ट परुष तो ऐसे शीव जी को कहां हम मानेंगे 6-6 तात्व काहा जाता है तो वह टत्म है और तीम निकलते हैं वो इसले जिव टत्व हैं डीजीव तत्व के सबसे सबसे सरव failed ब्रह्मा जी जो पूरी द्रिश्टी का उत्पात करते हैं और दूसरे हैं वह शिवतत्व शिवतत्व जो है वो विश्णु के बहुत करीब माने जाते हैं ठीके तो उनका उनमें 84 प्रतिशत गुण पाया जाता है भगवान के 64 64 पुर्ण गुण होते हैं और ये 64 गुणवा माता ठीक है उसको शिवतत कहते है ठीक है माता वो मतलब मेरा तूछने का मतलब यह था कि आधिहात्मी और भौतिक जगत से एक्स्ट्रा एक और जगत माना जाए यह यह वैकुंट और वैकुंट और भौतिक जगत जब आप गोलो का चार्ट देखेंगे तो इसको आपको समझने में बहुत ही असानी होगी गोलो का चार्ट माता जी को बोलता हूं दुबारा भेजेंगे गोलो का चार्ट जब आप देखेंगे तो उसमें वैकुंट लोग है वैकुंट लोग औ और भाउतिख जगत के बीज जो 14 जगत है उनके बीच में एक शिवततव शिवततव जगत आता है उनके शिवततव आता है थीक्या मात इसको इस तरह से समझने का परिए सब्सक्राइब और कोई प्रश्ण है कि नेगा और कोई प्रश्ण है कि नेगा कि वांचा कल्पत्र भैश्च किर्पा सिंदुमें एवच पतिता नाम पावने भयो वैश्णवे भयो नमो नमा अनन्त गोटी वैश्णव ब्रिंद केई जै श्रेलुकुभुपाद केई जै नमाचार है अगले गुरुवार्श्ण कुमेल जैंडें आपसे हरे क्रिश्ण